Hello everyone, welcome to Genique JE Study. मेरा नाम है अनूप तिवारी और आज इस जॉब अपडेट नोटिफिकेशन वीडियोस में जो मैं वीडियो आप लोगों के लिए लाया हूं, जो इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों के लिए लाया हूं, वो इंफॉर्मेशन है regarding the post of junior engineer under the water resource department and the enforcement inspector under the commission of transport, जो कि आसाम पब्लिक सर्विस कमीशन के अंडर निकाली गई है। ठीक है, तो यहां पर दो जॉब्स आई है आसाम पब्लिक सर्विस कमीशन के अंडर। सब कुछ डिस्कस करेंगे, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा आपका, कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज है, क्या सैलरी है, ठीक है, सब कुछ हम लोग इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो अगर आप लोग ने पहले मेरे वीडियोस को नहीं देखा है तो सबसे पहले मेरे वीडियोस को लाइक कर दीजिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबा दो ताकि जैसे ही मेरा वीडियो अपलोड हुआ करे यूट्यूब में सबसे पहले इसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। ओके, और आप लोगों को पता है कि जब भी मैं कोई जॉब इंफॉर्मेशन लेके आता हूं तो मैं पूरे डिटेल में उसको डिस्कस करता हूं और यहां पर तो दो दो अलग अलग पोस्ट निकाली गई है, तो चलिए इस पोस्ट के बारे में डिस्कस करते हैं। ओके, चलिए, तो यहां पर जैसा कि मैंने आपको कहा आसाम पब्लिक सर्विस कमीशन पे दो अलग अलग जॉब आई हैं। पहली जॉब आई है आपकी for the post of junior engineer और दूसरी आई है enforcement inspector under the commission of transport, जो कि आसाम गवर्नमेंट के अंडर आता है। अब सबसे पहले मैं जूनियर इंजीनियर जो कि है उसके बारे में डिस्कस कर लेता हूं। तो जूनियर इंजीनियर की जो पोस्ट आई है वो वाटर रिसोर्स डिपार्टमेंट के अंडर आई है। तो यहां से आप लोगों को क्लियर एक बात तो समझ में आ जाएगी कि ये जो पोस्ट है सिर्फ और सिर्फ सिविल इंजीनियर्स लोगों के लिए है। ठीक है, अब यहां पर जो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है, टोटल नंबर ऑफ जो वैकेंसी है, जो जेई पोस्ट में जो निकाली गई है वो 87 वैकेंसीज है। तो काफी अच्छी नंबर ऑफ वैकेंसीज है। ठीक है, टोटल 87 वैकेंसीज में जो आपकी अनरिजर्व कैटेगरी है उसमें 47 सीट्स, जो आपकी ओबीसी है उसमें 21, शेड्यूल ट्राइब के लिए 14, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए 5, लेकिन शेड्यूल कास्ट और ईडब्ल्यूएस यानी कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए कोई भी सेपरेट जो वैकेंसी है वो नहीं दी गई है। तो जितने भी शेड्यूल कास्ट और जो फिजिकली डिसेबल्ड है उनको अनरिजर्व्ड में ही फाइट करना होगा। तो इसको अगर आप लोग जोड़ेंगे तो टोटल आप लोगों की 87 वैकेंसीज आ जाएगी। ठीक है, नाउ यहां पर सिर्फ सिविल इंजीनियर्स की रिक्वायरमेंट है। और जो यहां पर जॉब जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में आपका डिप्लोमा होना चाहिए, जो रेगुलर बेसिस पे आप पढ़ते हैं, तीन साल का जो डिप्लोमा का कोर्स होता है वो आपका होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा जो आपका सैलरी है, यहां पर जो आपको सैलरी दी जाएगी वो बहुत अच्छी है, इसका पे स्केल बहुत अच्छा है, जैसा कि मैं यहां पे देख सकता हूं फोर्टीन थाउजेंड से लेकर सिक्सटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड यानी साठ हजार पांच सौ रुपए आठ eight thousand seven hundred grade pay के अंदर, जो कि पे बैंड टू के अंदर आता है, उसके हिसाब से आपको ये सैलरी दिया जाएगा, तो काफी अच्छा है, ठीक है। नाउ यहां पर जो आपका एज होना चाहिए, जो मिनिमम एज होना चाहिए वो होना चाहिए एटीन इयर्स, ठीक है, और मैक्सिमम एज होना चाहिए आपका थर्टी एट इयर्स। ओके, सो यहां पर मैंने एज के बारे में डिस्कस कर लिया, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, आपकी salary, total number of vacancies, okay. लेकिन जो मैंने ये एज का आप लोगों को बताया है अट्ठारह से अड़तीस साल, वो आपकी एक जनवरी दो हज़ार बीस में होनी चाहिए। जनरली जो फॉर्म्स आते हैं उनमें क्या होता है, एक दो महीने पहले की आपको जो डेट का डेडलाइन दिया जाता है, लेकिन यहां पर एक जनवरी दो हज़ार बीस, लगभग एक साल पुराना डेडलाइन आपको दिया गया है, और एक जनवरी दो हज़ार बीस को आपकी एज अठारह ईयर्स से कम नहीं होनी चाहिए और अड़तीस ईयर्स से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। तो अगर आप अठारह टू अड़तीस ईयर्स के हैं तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छा मौका है कि आप लोग इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। नाउ यहां पर जो एनफोर्समेंट इंस्पेक्टर है, जो पोस्ट दूसरी पोस्ट है, enforcement inspector under the commission of transport Assam under the जो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट में निकाली गई है, इसमें टोटल आपकी पांच सीट्स निकाली गई है। टोटल यहां पर जो है आपकी पांच सीटें निकाली गई हैं, जिसमें आपकी अनरिजर्व्ड में दो सीटें, ओबीसी में दो सीटें, ठीक है, आपकी शेड्यूल कास्ट के लिए एक सीट है, और बस यहां पे टोटल पांच है। तो आप देख सकते हैं कि ओपन कैटेगरी यानी अनरिजर्व में दो, ओबीसी में दो, शेड्यूल कास्ट में दो, बाकी शेड्यूल ट्राइब और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए कोई भी अलग से पोस्ट नहीं निकाली गई है। तो टोटल पोस्ट यहां पर फाइव है। पे स्केल की अगर मैं बात कर लूं तो इसका जो पे स्केल है वो भी बहुत ज्यादा है, ठीक है। पे स्केल जो है यहां पे लिखा है ट्वेंटी टू थाउजेंड से लेकर ninety seven thousand rupees. Okay, so ninety seven thousand rupees बहुत ज्यादा पेमेंट होता है, ठीक है, बहुत अच्छा है। ग्रेड पे यहां पर देखिए जो जूनियर इंजीनियर है उसके कंपैरिजन में इसका ग्रेड पे भी ज्यादा है, नाइन थाउजेंड फोर हंड्रेड। जो जेई के लिए था उसका ग्रेड पे था एट थाउजेंड सेवन हंड्रेड, ठीक है। और यहां पर जो पे बैंड है वो थ्री है, तो आप देख सकते हैं सब कुछ यहां पे एनकरेज है, सब कुछ यहां पे इससे ज्यादा ही है, ठीक। नाउ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की अगर मैं इस पोस्ट के लिए बात करूं तो इसका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में आपके पास साइंस या आर्ट्स या कॉमर्स की डिग्री होनी चाहिए फ्रॉम अ रिकॉग्निबल यूनिवर्सिटी, ठीक है। और या फिर हम कह सकते हैं कि एक ऐसी यूनिवर्सिटी जो कि एआईसीटीई से अप्रूव्ड होनी चाहिए। ओके, नाउ यहां पर एज के लिए भी मैं बात कर लेता हूं, जो एज लिमिट है यहां पर वो है 21 इयर्स, जो मिनिमम है यहां पर 21 इयर्स और मैक्सिमम यहां पर भी आपकी 38 इयर्स दी गई है फॉर 1 जनवरी 2020 को। तो यहां पर भी जो एज की डेडलाइन है उसे 1 जनवरी 2020 सेटअप किया गया है, जहां पर आपकी मिनिमम एज होनी चाहिए 21 और मैक्सिमम एज होनी चाहिए 38 इयर्स। ठीक है, जॉब के नेचर के बारे में मैं आप लोगों को बता देता हूं कि जॉब का जो नेचर होगा वो रेगुलर जॉब होगा, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे नहीं होगा, किसी भी तरह का आपको आ, उसकी जरूरत नहीं है, क्या बोलते हैं, जो एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं है। ठीक है, अभी तक बहुत सारे वीडियोस एक्सपीरियंस पे आ रहे थे। ओके, नाउ यहां पर जो मोड ऑफ जो सिलेक्शन है, जो एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन ऑनलाइन ही एक्सेप्ट किया जाएगा। ऑनलाइन एक्सेप्ट करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को यहां पर H T T P dot A P S C recruitment dot in, यानी कि ये जो साइट है, ये लिंक पर आपको जाना पड़ेगा और वहां पर आपको जो ये पोस्ट दी गई है इसके लिए आपको रजिस्टर करना पड़ेगा। ठीक है, और रजिस्टर करने के बाद ही आप क्या कर सकते हैं, अपने सारे पोस्ट को यहां पर क्या कर सकते हैं, फिलअप कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा दो और इंपॉर्टेंट बातें मैं आप लोगों को बता देता हूं। पहली इंपॉर्टेंट बात यह है कि यहां पर जेई और अगर आपका जो पोस्ट है एनफोर्समेंट इंस्पेक्टर का, अगर आप लोग एक साथ भरना चाहते हैं तो अलग-अलग फीस लगेंगी। ठीक है, एप्लीकेशन फीस की भी मैं बात कर लेता हूं। एप्लीकेशन फीस जो है यहां पर, let me check it out. Okay, तो यहां पर जो कैटेगरी वाइज है उसमें एप्लीकेशन फीस को भी यहां पे दिखाया गया है। जनरल कैटेगरी के लिए 285 रुपीज, SC ST OBC के लिए 185 रुपीज, ओके, बीपीएल, बीपीएल यानी कि बिलो पॉवर्टी लाइन के लिए 35.40 रुपीज और यहां पर फिजिकली डिसेबल्ड के लिए 35.40 रुपीज। ये जो बिलो पॉवर्टी लाइन और फिजिकली डिसेबल्ड है, ये जो 35.40 है, ये प्रोसेसिंग फीस और जो आपका टैक्स लगता है, बस वही चार्जेस आपसे क्या किए जा रहे हैं, लिए जा रहे हैं। ठीक है, नाउ यहां पर एक और मैं एकदम लास्ट में इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि यहां पर जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है ये थोड़ा सा स्ट्रिक्ट रखा गया है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आप जो होने चाहिए डोमिसाइल ऑफ आसाम ही होना चाहिए। इसका मतलब अगर आप आसाम के नागरिक है, अगर आपके पास आसाम का डोमिसाइल है तो ही आप इस जॉब के लिए अप्लाई करें, चाहे वो जेई के लिए हो या चाहे वो एनफोर्समेंट इंस्पेक्टर के लिए हो, तो आपको आसाम का होना जरूरी है, आसाम का आपको डोमिसाइल रखना जरूरी है। और वो वेरिफिकेशन में कैसे चेक होगा कि जब आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा तो वेरिफिकेशन में आपके मदर फादर का वोट, वोटर आईडी चेक किया जाएगा। ठीक है, तो वोटर आईडी का अगर आपके मम्मी पापा का आसाम स्टेट का बना होगा तो ही आपका क्या माना जाएगा, आपका डोमिसाइल आसाम का माना जाएगा, आपको सिटीजन ऑफ आसाम माना जाएगा। हालांकि आसाम का कोई भी बच्चा जो ऑल इंडिया कहीं भी पढ़ाई कर रहा है वो इसके लिए क्या कर सकता है, अप्लाई कर सकता है। ठीक है, तो ये रहा जॉब, ये रहा पूरा आपका नॉलेज, पूरा आपका नोटिफिकेशन से रिगार्डिंग सारी डिटेल्स। आई होप आपको मेरा ये वीडियो बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कि रिक्वायरमेंट क्या है, सारी चीजें मैंने आपको यहां पर क्लियर कर दी हैं। ठीक है, मैं इसी तरह से और जॉब अपडेट नोटिफिकेशन लाता रहूंगा। ठीक है, तो आप लोग क्या करिए, आज के इस वीडियो को कम से कम 150 लाइक्स का टारगेट रखिए। और इसके अलावा अगर आप ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप जेनिक लाइव ऐप पर जा, जो आप गूगल पे पे जाकर जेनिक लाइव ऐप को डाउनलोड जरूर कर लेना, ठीक है। जेनिक लाइव ऐप को जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे तो वहां पर आपको इसके नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। बहुत सारे बच्चों की ये डिमांड थी कि मैं डिस्क्रिप्शन लिंक पर दूं, but due to some policies हम ये नहीं कर रहे हैं। हाँ, आपको यहां पर स्ट्रिक्टली यहां पर जेनिक लाइव ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा और जेनिक लाइव ऐप में आपको बहुत सारे अच्छे अच्छे फीचर्स दिख जाएंगे और डायरेक्टली वहां पर लिंक भी प्रोवाइड किए जा सकते हैं ताकि आप डायरेक्टली क्या कर सके, आप उस साइट पे जाकर फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए ये रहा आज का एक पूरा रिव्यू वीडियो का, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर से मुलाकात होगी एक जॉब अपडेट नोटिफिकेशन के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Thank you so much.